अनन्त कोटी ब्रम्हांड के स्रष्टा, निर्गुण निराकार, निरंजन निरलिप्त, निर्विकार एवं अनादी अनन्त रहित पराथपर, सच्चिदानंद परंब्रम्ह को जानने के लिए, वेद, उपनिसद व अन्य सास्त्रों के माध्यम नहीं, नेती नेती अर्थात नहीं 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 नामक आप्त व्याक्य के द्वारा असमर्थत अव्यक्त की है, उसी अचिंत्य अव्यक्त रूपातीत अलेख अनन्त ब्रम्ह की स्रिष्टी रूपक लिलाओं को प्रकट करने हेटी, इस अनन्त कोटी परिद्रिश्चमान जगत की स्रिष्टी हुई है, जिसका एक अंश है हमारा देश भारत, जो धर्म भूई के रूप में प्रख्यात है, यहाँ पर ज्ञानी, गुणी, रुसी वुनियों ने अवतरीत होकर मानव समाज को शिक्षा, संस्कृती वर सभ्यता का पाठ पड़ाया, उन महान विवितियों ने आदर्श जीवन के जो मानदंड स्थापित किये, वही सनातन धर्म कहलाया, बनवासियों द्वारा पुजे जाने वाले श्री निलमाधव की ही कालांतर में स्री जगनात के रूप में पुजा की जाने लगी, ओडिसा राज्य के पुरी शहर, जो स्री जगनात धाम के नाम से प्रसिद्ध है, आज हर सनातनी हिंदू के लिए एक पावन तिर्थ है, परंतु, आज से धाई हजारवर शुकूर्व, हमारी इस सनातनी सस्कृती और धर्म के लिए एक चिंता जनक और गंभिर्थिती उत्पन हो गई थी, जन्साधरन त्राही त्राही करने लगे थे, धर्म की ग्लानी के इस संकट काल में, धर्म की पुनर्थापना के लिए, एवं सनातनी संस्कृती की धर्म ध्वजा के, पहले ही के जैसे महिमामय स्वरुप को बनाये रखने के लिए, एक नवीन सूर्य का उदय हुआ, हमारे इस भारत भूमी में। परम पावन इस भुखन के दक्षिनी प्रांग में, जिसे आज हम केरल के नाम से जानते हैं, कालाडी नामक ग्राम में, श्री आदी संकराचार्य का आविर्भाव हुआ, और इस प्रकार सनातन संस्कृती के महसागर में, जब भाटा आने जैसा प्रतित हो रहा था, उसमें परम पूजनिय श्री आदी संकराचार्य के अदम में साहस एवं प्रयास के फल सरूप जवार उठने लगे, धर्म वा सस्कृती की जोती को देदिक प्यमान बनाये रखने के लिए, श्री आदी संकराचार्य ने समग्र देश का भ्रमन किया, यह शुब वा मंगल कारिय बि पुरी धाम की परम पावन भुनी पर सनातन धर्म एवं सस्कृती के रक्षक का दाईत्यो संपाधन करता आ रहा है, यहां पर स्थापित श्री गोवर्धन पेट भारत देश के पुर्वी तटपर, स्री जगतनात धाम में भगवत पाद जगत गुरू स्री आदी संकराचार्य जी ने इस गोवर्धन पेट की स्थापना की, इस मठ के प्रथम संकराचार्य के रूप में अधिश्ठित हुए थे स्री पद्म पादाचार्य जी मठ की स्थापना के समय, श्री आदी संकराचार्य ने जब श्री मंदीर के रत्न सिंहासन को रिक्त देखा, तो वे आहत हुए, उस समय बौध धर्म का प्रावल्य, एवं एक समूह द्वारा मुर्ती पूजा का घोर विरोध के कारण, उनके आक्रमन से सुरक्षित रखने क के लिए स्री जगनात महाप्रभु के विग्रह को पाताली किया गया था, इस संबंध में जन साधरन अनभिज्य थे, आदी गुरु ने ध्यान मगन होकर मानस नेत्र द्वारा विग्रह की अवस्थिती को देखा, और विग्रह उधार के लिए गजपती महराज को निर्दे विग्रह माटी के भीतरतु विलुक्त प्राय हो गये थे, परंतु ब्रह्म अक्षिरन था, विग्रहों का पुनर निर्माल कर उन्हें वैशाक शुक्ल दसमी के दिन रत्न सिंहासन पर अधिश्थित किया गया, इसके साथ श्री मंदीर को उसु व्यवस्थित रखने के लि मंदीर में भोग मंडप अस्तित्तो में आया, उसी समय से स्री मंदीर की सारी उजाविधी वपरंपरा इसी गोवर्धन पीठ के स्री संक्राचार्य जी के मार्प दर्सन में होती आई है, इस पीठ के प्रमूख इष्ट देवता है, स्री जगन्नात, देवी मा भगवती वि करने के लिए मठ के परिशर में श्री अर्धनारिश्वर महादेव की प्रतिमा की स्थापना की थी, श्री गोवर्धन पीठ के समस्त शंक्राचार्य वेद पूराण में निशनात होने के साथ सा मुर्धन्य पंडित भी रहे, पीठ के 142 शंक्राचार्य श्री मधुसुदन स्थापना से लेकर अब तक मठ में 145 संक्राचार्य अधिश्ठित हो चुके हैं। ब्रह्मलीन पूर्वशंक्राचार्यों की समाधी मठ की भूमी पर निर्मित की गई जो दुर्भाग्यवश प्रशाशनिक उदासिंता के कारण इस समय असामाजिक वधन पिपासु व्यक्तियों के अधिकार में है। गोवर्धन पीठ के वर्तमान पिठाधीश स्रिमत जगतगरू स्वामी निश्चलानंद सरस्वती महराज जिनोंने हिमालय वन नयमिशारण्य में घोर साधना कर ब्रह्मध्य पुरुष स्वामी हरीहरानंद सरस्वती करपातरी महराज का शिश्षत लाहर किया अपनी साध से भी अधिक सारगर्भक धार्मिक ग्रंथों की रचना की है एवं मानव जाती को सत मार्ग प्रदर्शित करने की दिश्रा में आप सतत प्रयासरत है मठ परिशर में एक दातव्य चिकित सालाय कारेरत है जहां एंबुलेंस सेवा भी उपलठ है इसके अतिरिक यहां एक वे वर्से औस धियां प्रस्थ्यत की जाती है यहांके व्यायं साल्antly में प्रशिक्षित युवा राष्टीर सतर पर यस अर्जित कर रहे हैं स्वस्ती प्रकाशन के लाम से एक प्रकाशान सथा भी यहां कार्य कर रहा है एक स्वस्थ समाज के गठन एवं सनातन धर्म की शुरक्षा है तू, युवाओं की आदित्य वाहिनी, माताओं बहनों की आनन्द वाहिनी, बाल वर्थ के लिए बाल आदित्य वाहिनी व बाल आनन्द वाहिनी और उसके साथ साथ वयस्कों के लिए पीठ परिशद आदि मठ की और से महोदधी की दैनिक सांध्य आर्थी की भी व्यवस्था की गई समय के साथ साथ चलते हुए परंपरा का निर्वाह एवं उन्नती के सोपान पर पग रखने में समन्वय बनाने के उद्देश से स्री गुवर्धन पिठ के मठाधीश परंपुज्य श्रिमत जगत गुरू संकराचारिय स्वामी निष्चलानंद सरस्वती महराज सतत प्रयासरत है आपके प्रत्यक्ष देखरेख में मठ के विकास हेतु अनेकों योजनाएं इस समय कार्यानवित की जा रही है इन योजनाओं को मुर्त रूप लेकर प्रभावी धंसे कार्यानवित करने के लिए श्री गोवर्धन पिठ उन्नयन सस्थानम दामक एक समीती का गठन किया गया है जिसके अध्यक्ष है पूरी के गजपती महराज स्री दिव्य सिंग देव महबे समीती की कार्यकारिता के महत्व पर ध्यान रखते हुए समीती में पदाधिकारी के रूप में समाज के विभिन वर्ग के जानेवाने विद्वान वयवगृद धगोनी एवं चिंतन शिर्थ वप्रतिष्ठित सज्जनों को नामित किया गया है मठ की प्राचिन परंपरा के प्रती आस्था वविश्वास रदय में भक्ती भाव का प्रावल्य का धरोहर लिए इश्वर के पती समर्पित समीती के समस्त सदस्य परंपुज संकराचारी महराज जी की भावनाओं को वास्तवता का रूप देने में संगलक भूए सनातन धर्म की सुरक्षा तथा श्री गोवर्धन पीठ की प्राचिन वपावन परंपरा को बनाए रखने हैं तू प्रभू श्री यगनात के आशिरवाद के साथ साथ आप सभी के महतपूर्ण योगदान की कामना करते हैं हर हर महादे हर महादे